नमस्कार दोस्तों, आज मैं आप सभी को एक बहुत ही प्यारी कहानी सुनाने वाली हूँ, जो कि वाकई आपके दिल को छूलेगी, इस कहानी का नाम है पती-पत्नी का प्यार एक आदमी ने एक बहुत एक खुबसूरत लड़की से शादी की, शादी के बाद दोनों की जिन्दकी बहुत प्यार से गुजर रही थी, वो उसे बहुत चाहता था और उसकी खुबसूरती की हमेशा तारीफ किया करता था, लेकिन कुछ महीनों के बाद लड़की चर्म ग्रसित हो गई, और धीरे धीरे उसकी खुबसूरती चाने लगी, खुद को देख उसके मन में डर समाने लगा, कि यदि वो बस सूरत हो गई, तो उसका पती उससे नफरत करने लगेगा, और वो उसकी नफरत बरदास्त नहीं कर पाएगी, इस बीच एक दिन पती को किसी क अगे बढ़ती रही, समय गुजरता रहा, और अपने चर्मरोख के कारण लड़की ने अपनी खुबसूरती पूरी तरह से गवा दी, वो बस सूरत हो गई, लेकिन अंधे पती को इस बार में कुछ भी पता नहीं था, इसलिए इसका उनके खुशाल विवाहित जीवन पर क कोई भी प्रभाव नहीं पड़ा, वो उसे उसी तरह से प्यार करता रहा, एक दिन उस लड़की की मौत हो गई, पती अब अकेला हो गया था, वो बहुत दुखी था, वो उस शहर को छोड़कर जाना चाहता था, उसने अंतिम संसकार की सारी क्रियाविती पून की, और शहर चोटर जाने लगा, तब एक आदमी ने पीछे से उसे पुकारा, और पास आकर कहा, अब तुम बिना सहारे के अकेले कैसे चल पाओगे, इतने साल तो तुमारी पतनी तुमारी मदद किया कर दी थी, पती ने जवाब दिया दोस्त, मैं अंधा नहीं हूँ, मैं बस अंधा ह होने का दिखावा किया, वो बहुत अच्छी पतनी थी, मैं बस उसे खुश रखना चाहता था, और इस कहानी से हमें ये सीख मिलती है कि खुश रहने के लिए हमें भी एक दूसरे की कम्यों के प्रती आखे बंद कर लेनी चाहिए, और उन कम्यों को नजर अंदास कर देना चाहिए, तो दोस्तों आपको ये कहानी कैसी लगी, अगर पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब, फिर मिलते हैं ऐसी ग्यानवर्दक कहानी के साथ, आपका दिन मंगल मैं हो